दोस्तों इंडिया में एक ऐसा शहर है जो अपने महलों, किलों, खान-पान, होटलों, महमान नवाजी के लिए पूरे विश्व में एक अपनी अलग पहचान बनाए हुए है। पिंग सिटी के नाम से मशहूर यह शहर राजस्थान की राजधानी है, जिसे हम जैपुर के नाम से जानते हैं। जिसके बारे में सारी जानकारी लेने के बार, अगर आप प्लैनिंग कर रहे हैं, तो आप के लिए ये वीडियो बहुत यूस्फुल होने वाला है। आइए शुरू करते हैं वाई टी भारत चनल पर आज का जैपुर का ये बहुत ही इंटरस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो चलिए दोस्तों। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आपको जैपुर की बहुत सुंदर फोटोग्रैप्स के साथ साथ कम्प्लीट पैकेज की डिटेल बताना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये पैकेज जैपुर से स्टार्ट होकर के जैपुर पर ही फिनिश होगा। सबसे पहले क्या-क्या included है वो बताना आपको स्टार्ट करते हैं तू नाइट थ्री डेस के इस package में आपको सबसे पहले accommodation मिलेगा जो आप चूस करेंगे standard deluxe या super deluxe hotels के अंदर इसके बाद daily breakfast आपको hotel में provide किया जाएगा और AC car for all transfer and sightseeing from जैपूर sedan for 2% और SUV for 4 या 6% आपको provide की जाएगी सारे taxes इस package के rate में included हैं अब आगे चलते हैं दोस्तों आपको daily आइटनरी बताना स्टार्ट करते हैं सबसे first day आप पहुँचेंगे जैपूर airport या railway station आपको pick up किया जाएगा और उसके बाद आपको transfer किया जाएगा आपके hotel में hotel में transfer करने के बाद आप check-in करिए और check-in के बाद आप evening में निकल जाएए optional tour पर जो होने वाला है जैपूर के लक्ष्मी, नरायन, temple के अंदर जिसे हम बिरला मंदिर के नाम से भी जानते हैं और शाम को जैपूर में सबशे मशूर एक tourist destination है चौकी धानी वहाँ पर भी आप जा सकते हैं आपको car का driver वहाँ पर drop कर देगा टिकट को आप वहाँ पर purchase करिए जो आपके खुद की on cost पर होगा और चौकी धानी के अंदर घूमिये बहुती सुन्दर आपका यहाँ पर अनुभव रहेगा इस चौकी धानी के अंदर वापस लोट ये गाड़ी में बैट करके hotel और overnight stay करिए hotel के अंदर dinner करने के बाद जो चौकी धानी में ही आपके इस package में included होता है चौकी धानी का जो आप ticket purchase करते हैं अब चलते हैं day 2 जैपुर local side scene के बारे में आपसे बात कर लेते हैं after morning breakfast करने के बाद आप निकलेंगे full day के local side scene tour पर जो जैपुर city के अंदर ही होता है इसमें सबसे पहले क्या क्या included है आप photographs के मार्ध्यम से भी identify करें इस place को मैं एक एक करके नाम बता रहा हूँ आपको और photographs से आप समझ पाएंगे सबसे पहले है the city palace जंतर मंतर observatory हवा महल अलबर्ट हॉल जल महल अंबर फोर्ट जिसे हम आमेर फोर्ट के नाम से भी जानते हैं दोस्तों ये जो मैंने आपको places बताए हैं आप इसमें से कुछ add-on या कुछ कम भी कर सकते हैं जैसे time limit हो और आप घूमना चाहें तो इसमें up और down भी कर सकते हैं ये जब आप package बनवाए तो अपनी requirement travel company के साथ share कर सकते हैं जिसका mobile number और पूरी contact detail में वीडियो के title और description में share करने जा रहा हूँ package को book करवाईए और हो कर के आईए जैपूर उसके बाद ये सब पूरा दिन घूमने के बाद आप overnight stay करिए hotel के अंदर last day आपका जैपूर में drop होने वाला है जो आपका railway station या airport पर होगा अब दोस्तों आपको चलते हैं इसका सबसे important part आपको बताने जा रहा है है जो आप जानना चाहते हैं airport या railway station के drop के साथ साथ आपको बताते हैं जैपूर में अगर आप standard package लेते हैं तो राजपूताना डाइरी या उससे similar आपको hotel दिया जाएगा डिलक्स package में Sun City Plaza hotel या उससे similar और Super Deluxe में Saigat in Grand hotel या उससे similar दिया जाएगा package cost है standard में 4,500 per person 5,750 अगर आप लेते हैं डिलक्स category मतलब ये वाली और 6,500 per person यदि आप Super Deluxe की category लेते हैं तो दोस्तों मीट करता हूँ आपको सारी details समझ में आ गई होंगी कोई भी confusion हो तो वीडियो पर comment करके पूछ सकते हैं और इसके साथ साथ सबसे importantly आप travel company को call करिये जो वीडियो के title और description में दिया है discuss करिये कुछ up down करना है तो उसमें changes भी आप करवा सकते हैं मिलते हैं YT भारत के इसी तरह के बहुती अगले interesting और informative travel वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों जै हिन जै भारत नमस्कार हुआ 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 है